कहोगे इससे लड़ाई से क्या लेना देना है। मान लीजिए किसी पुलिस वाले से आपकी लड़ाई हो गई और पुलिस वाला आपसे नाराज हो गया, लड़ाई नहीं भी हुई, गाली गलौज हो गया, आप, आप ढीठ बन गए या नेता बन गए, आपको लड़ना ही है और पहुंच आपकी ठीक ठाक नहीं है, तो पुलिस वाला बुक कर सकता है आपको 25 1 ए बी में वो, और आप पुलिस वालों से भिड़ गए, बहस हो गई और उस टाइम पे पुलिस वाले आपको अरेस्ट कर लेते हैं और आप कहते हो भैया हम भी कानून जानते हैं, कानून हमने भी पढ़ा है, चलो वारंट लाओ तभी तुम मुझे अरेस्ट कर सकते हो। और पुलिस वाले धक्का मारते हुए आपको गाड़ी में बिठा देते हैं, आपकी एक नहीं सुनते हैं, इवन दो आप लॉ पढ़े हुए हो। आपको लगता है साला लॉ तो पढ़ा था, गड़बड़ी कहाँ पे हो गई? तो गड़बड़ी यहाँ पे हो गई, आपके ऊपर लगेगा आप आर्म्स एक्ट का सेक्शन 38। शरीफ आदमी हो, गरीब आदमी हो, इंपॉर्टेंट है हमारे देश में ये, या पूरी दुनिया में इंपॉर्टेंट है। शरीफ हो उसके साथ गरीब हो तो ये एक अलग ही जुर्म, जुर्म हो जाता है जो कि डिफाइन नहीं किया गया है। और dear aspirant, important event series में आप सभी लोगों का स्वागत है। ऐसी सीरीज में वीडियो मैं तब डालता हूं जब कोई ऐसा इवेंट चल रहा होता हो देश में जिसके बारे में हमें जानना जरूरी है। हालांकि अभी एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट घटना सामने आई है और एक नहीं बहुत सारी घटनाएं सामने आई हैं जहां पे रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिला है। लोग आपस में लड़ रहे हैं, तलवारों से लड़ रहे हैं, बंदूक से लड़ रहे हैं। तो आज इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि बेसिकली आर्म्स एक्ट है क्या और आर्म्स एक्ट के वो कौन-कौन से इम्पोर्टेंट सेक्शंस हैं जो इन जनरल पुलिस के द्वारा आपके ऊपर लगाए जाते हैं। जैसे कि आप तलवार रख रहे हो तो क्या आपके ऊपर आर्म्स एक्ट लगेगा, लगेगा तो सज़ा क्या होगी आपको। जैसे दंगा हो गया कहीं पे, भीड़ इकट्ठा हो गई, वहाँ पे आप अपनी लाइसेंसी, लाइसेंसी या फिर बिना लाइसेंसी, बिना लाइसेंसी गन रखना ही अपराध है, पर आपके पास लाइसेंसी गन है और उसको भी आप ऐसे जगह पे लेके चले गए जहाँ पे दंगा या रिवोल्ट्स हो रहा है, तो उस टाइम पे आपके ऊपर कौन से सेक्शंस लगेंगे, कितना सज़ा होगी। और इसमें बहुत सारे सेक्शंस ऐसे हैं जिसका फ्रिक्वेंटली मिसयूज किया जाता है बाय the police, वो भी मैं आपको बताऊंगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप ये समझ लो बेसिकली कि किसी पुलिस वाले से आप लड़ाई कर लेते हो, कई सारे लोग 30 मार्क खां समझ के अपने आप को पुलिस वालों से लड़ लेते हैं। अगर आप लड़ लेते हो तो ये आपको इतना महंगा पड़ सकता है कि आप जीवन भर के लिए जेल जा सकते हो। तो वो देखेंगे कि पुलिस वाले कौन से आर्म्स एक्ट का मिसयूज़ करके, आर्म्स एक्ट के सेक्शन का मिसयूज़ करके आपको जेल भिजवा सकते हैं। सारी चीज़ें वन बाय वन करके समझेंगे डिटेल में। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी ये सारे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। दूसरे वीडियोस के पीडीएफ के लिए या फिर ऐसी वीडियो के पीडीएफ के लिए मेरा Telegram चैनल है, यहाँ पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आर्म्स किसे कहेंगे। जैसे हमारा पहला क्वेश्चन था कि क्या तलवार रखना गुनाह है, क्या तलवार को आर्म्स में बेसिकली बुक किया जा सकता है।
तो आर्म्स बेसिकली जो आपका ये आर्म्स एक्ट है उसका जो सेक्शन टू है उसके सब सेक्शन सी में मेंशन किया गया है कि आर्म्स हम किसे कहेंगे। तो ऐसा कोई भी वेपन्स जो ऑफेंस के लिए या खुद के डिफेंस के लिए, चाहे आप उससे लड़ने के लिए यूज कर रहे हो या खुद को बचाने के लिए यूज कर रहे हो, that include fire arms. Fire arms मतलब वो सारे आर्म्स होते हैं जिसको यूज करने के बाद वहाँ से फायर निकलती है, ठीक है। मतलब कोई भी आप बम बारूद कोई भी चीज़ ले लो ऐसी जो बेसिकली फायर करती है। इसको ऐसा समझ लो कि कोई भी जो एमुनेशन होता है उसको प्रोजेक्टाइल मोशन में फायर करती है। सारी चीज़ें मेंशन है आर्म्स एक्ट में, मैं यहाँ पे आपको बस बता रहा हूँ। तो वो बेसिकली फायर आर्म्स कहलाते हैं। जनरली फायर आर्म्स इसका नाम ही ऐसे पड़ा है कि उसको फायर करने मतलब उसको जब हम फायर करते हैं तो वहाँ से आग जैसे निकलता ही है, मतलब आप कह सकते हो कि एक्सप्लोशन होता है वहाँ पे। फिर शार्प एजेस की कोई चीज़ हो, शार्प एजेस में सारी चीज़ें आ गई, आपकी तलवार भी आ गई, चाकू भी आ गया, सारी चीज़ें आ गया। या फिर और कोई ऐसा डेडली वेपन हो या फिर उसका पार्ट हो या फिर ऐसी कोई मशीन हो या उसका पार्ट हो जिससे आर्म्स बनाया जा सकता है, तो भी उसको आर्म्स एक्ट में बुक किया जा सकता है। आप ये समझ लो पुलिस को अगर लगता है कि ये मशीन आप लेके जा रहे हो और इससे आप रॉड से तलवार बना सकते हो और उस तलवार से किसी को आप मार सकते हो, तो वो आपको आर्म्स एक्ट में बुक कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ यहाँ पे एक्सक्लूड किया जाता है जिसका पुलिस जनरली यूज या मिसयूज कर लेती है अकॉर्डिंग टू उनके फ़ायदा हो रहा है उसमें या उनका नुकसान हो रहा है। जैसे जो भी डोमेस्टिक या फिर एग्रीकल्चरल यूज की चीज़ें हैं, लाइक लाठी, लाठी तो बहुत सिंपल चीज़ है, आर्म्स एक्ट में बुक नहीं होगी। कोई ऑर्डिनरी स्टिक है या फिर जो एग्रीकल्चर वेपन्स भी होते हैं, मतलब जो एग्रीकल्चर में यूज किए जाते हैं, लाइक मतलब आपके पास फावड़ा है, कुल्हाड़ी है, इस तरीके का हासिया है, इस तरीके की चीज़ें हैं, तो इनको आर्म्स एक्ट में बुक नहीं किया जाता है। ऐसा नहीं कि इससे आदमी को मारा नहीं जा सकता है, आदमी को मार दोगे तो जो आईपीसी की धारा है 302 वो तो आपके ऊपर लग जाएगी, बट आर्म्स एक्ट आपके ऊपर नहीं लगेगा क्योंकि इनको आर्म्स के कैटेगरी में नहीं रखा जाता है। हालांकि इससे भी आदमी को मारा जाता है। अभी रिसेंटली न्यूज आई थी कि कानपुर में फावड़े से एक ही फैमिली के पांच लोगों को मार दिया गया, बट वो चूंकि आर्म्स एक्ट मतलब आर्म्स में नहीं आता इसलिए उसको आर्म्स एक्ट में बुक नहीं किया जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया कि आर्म्स होता है। एक चीज मैंने और यहाँ पे ऐड नहीं किया है, एमुनेशंस क्या होता है। तो जो भी आर्म्स हैं अगर उनको चार्ज करने के लिए किसी चीज़ का यूज किया जा रहा है या जिस चीज़ से उसको चार्ज किया जा रहा है उसे हम एमुनेशन कहेंगे। एग्जाम्पल के लिए बंदूक की गोली, अब गोली बंदूक को चार्ज कैसे करोगे, उसमें बुलेट डालोगे तभी तो वो चार्ज होगी। तो एक तरह से जो बुलेट है वो चार्ज करने के लिए यूज हो रहा है आर्म्स का, तो उसे एमुनेशन कहते हैं। या फिर किसी भी टाइप का आर्म्स हो उसको चार्ज करने के लिए जो भी मटेरियल चाहिए आपको उसे एमुनेशन में रखा जा सकता है। डिटेल में मेंशन है आपके एक्ट में, बट मैं आपको बेसिक डेफिनेशन बता देता हूं ताकि आपको बेसिक आइडिया हो जाए।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सेक्शन 7 की। क्या है section 7? Provision of acquisition and possession of manufacturing और sale of the prohibited arms और प्रोहिबिटेड एम्यूनेशन। मतलब आप कोई भी ऐसा आर्म्स, मतलब कोई भी आर्म्स में सब कुछ आ गया जो मैंने आपको बताया, जो कि गवर्नमेंट के तरफ से बेसिकली प्रोहिबिटेड है, आपको नहीं रखना है या नहीं बनाना है या नहीं सेल करना है, कोई भी हो, अगर ऐसा कोई आर्म्स रखता है तो वो बेसिकली सेक्शन 7 की वायलेशन मानी जाएगी। अगर आप सेक्शन 7 की वायलेशन करते हो तो आपको सजा क्या होगी ये मेंशन किया गया है इसी एक्ट के सेक्शन 25 के 1 ए में कहा गया है, वन ए ए में कहा गया है कि अगर आप सेक्शन 7 को कॉन्ट्राडिक्ट करते हो तो आपको minimum 10 year maximum life time का इम्प्रिजनमेंट हो सकता है, उसके ऊपर फाइन अलग से लग सकती है। जैसे संजय दत्त का आपने केस सुना था, उन्होंने ए के फोर्टी सेवन रखा था। अब ए के फोर्टी सेवन प्रोहिबिशन में आती है, मतलब उसको इन जनरल पब्लिक यूज के लिए गवर्नमेंट ने प्रोहिबिटेड कर रखा है। अब वो उन्होंने जिससे खरीदा, कहां से लेके आए, तो जो उसको बेचता है, जो उसको खरीदता है, जो उसको अपने पास रखता है, उन सभी को माना जाता है कि आप जो आर्म्स एक्ट का सेक्शन 7 है उसको वॉयलेट कर रहे हो, आपको इसके अंदर सजा दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू द सेक्शन 25 1 डबल ए, मतलब ये उसका सब सेक्शन है। कितनी सजा होगी? मिनिमम 10 साल की होगी और मैक्सिमम तो आपको लाइफ टाइम जेल में रहना पड़ सकता है। अब ये डिपेंड करता है जज साहब के विजडम के ऊपर और आपके वकील के आर्ग्यूमेंट के ऊपर और उस टाइम पे मीडिया के माहौल के ऊपर, इन सब का इफेक्ट पड़ता है। अब नेक्स्ट जो सेक्शन है दैट इज 25 का सब सेक्शन वन ए बी। ये जो सेक्शन है इसको 2019 में इंसर्ट किया गया था, मतलब इससे पहले ये हमारे आर्म्स एक्ट में नहीं था, न्यूली ऐड किया गया है और इसका मिसयूज भी तब से खूब देखा गया है। हालांकि इसका यूज भी है, जरूरी भी था, बट इसका मिसयूज भी हो रहा है। जो मैं आप कह रहा था किसी पुलिस वाले से लड़ाई कर लोगे वो यहीं से यूज होके निकलता है। अब यहाँ पे कहा गया है कि whenever by using the force take the fire arms from the police और आर्म्ड फोर्सेस। ठीक है, अगर किसी भी पुलिस या आर्म्ड फोर्सेस से, डिफेंस पर्सन से आप फोर्सफुली उसकी बंदूक छीन लेते हो, उसका गन छीन लेते हो, उसके फायर आर्म छीन लेते हो, तो आपको मिनिमम 10 साल की सजा होगी और मैक्सिमम लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट हो सकता है, जिंदगी जेल में गुजर सकती है। अब आप कहोगे इससे लड़ाई से क्या लेना देना है। मान लीजिए किसी पुलिस वाले से आपकी लड़ाई हो गई और पुलिस वाला आपसे नाराज हो गया, लड़ाई नहीं भी हुई, गाली गलौज हो गया, आप, आप ढीठ बन गए या नेता बन गए, आपको लड़ना ही है और पहुंच आपकी ठीक ठाक नहीं है, तो पुलिस वाला बुक कर सकता है आपको 25 1 ए बी में। वो कहेगा कि आप मेरा हथियार छीनना चाह रहे थे और जैसे ही छीनना चाह रहे थे वैसे ही लगेगा Arms Act one A B, चाहे आप छीनना चाह रहे हो या नहीं चाह रहे हो। हालांकि ऐसा नहीं है कि वो कह दिया तो आप बुक ही हो जाओगे, डेफिनेटली उसका सिचुएशन, गवाह, सबूत, ये सारी चीज़ें पेश करनी पड़ेगी। बट आपको पता ही है कि किस तरीके से सबूतों और गवाहों गवाहों के साथ इंडिया में खेला जाता है। तो बेवजह कभी किसी पुलिस वाले से लड़ाई नहीं करना है, अगर कर लिए लड़ाई तो ज़िंदगी भर के लिए जेल हो सकती है, ध्यान रखना। नेक्स्ट इसके वॉयलेशन की बात किया गया है कि ऐसा कोई आर्म्स जो प्रोहिबिटेड था और आपने उसको रखा हुआ है और उसके चलने के वजह से किसी की मौत हो जाती है, उस केस में आपको जो सजा मिलेगी वो मिलेगी 27 के सबसेक्शन 3 के हिसाब से। हालांकि इससे पहले 2019 के अमेंडमेंट से पहले केवल और केवल आपको सजा मिलती थी डेथ का, मौत का। मतलब आपने ऐसे हथियार रख रखा है जिसको सरकार ने प्रोहिबिटेड कर रखा है और उस हथियार से किसी की मौत हो जाती है तो आपको भी मौत की सजा मिलेगी। बट 2019 में सरकार ने थोड़ा सा रिलैक्सेशन देते हुए ये कहा कि मौत की सजा के साथ साथ इम्प्रिजनमेंट भी मिल सकता है, मतलब आपको lifetime jail या फिर मौत दोनों में से एक मिलेगा। मतलब यहाँ पे अब इसका यूज मिसयूज, जब वैसे इस टाइप के जितने भी सेक्शन होते हैं सबका मिसयूज और यूज होता है। ठीक है, अगर आपका सब कुछ ठीक रहा, पुलिस वाले खुश हैं, आपका पॉलिटिकल पैचअप है, तो आपको यहाँ पे लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट मिलेगा और कुछ भी नहीं है तो फिर डेथ की सज़ा मिलेगी। ये 2019 में ऐड किया गया है। किस केस में? अगर कोई ऐसा आर्म्स आप रखे हो जो प्रोहिबिटेड है। नेक्स्ट बात करते हैं हम सेक्शन 8 की। कहा गया है कि प्रोविजन ऑफ सेल और ट्रांसफर ऑफ फायर आर्म्स और ammunition not bearing the identification marks. मतलब अगर लॉ और एक्ट की भाषा छोड़ के सिंपल देहाती भाषा की बात करें तो देसी बंदूक या फिर फर्जी बंदूक या जिसे आप कह सकते हो इलीगल बंदूक, कट्टा या किसी भी टाइप का, इस टाइप का जो देसी चीज़ें बनाई जाती हैं। मतलब इससे पहले भी कई सारे सेक्शंस हैं जिसमें कहा गया है कि जो गन्स है उस पे जो मैन्युफैक्चरर है उसका मार्क्स होना चाहिए, कौन बनाया है, किसने बनाया है, ये सारे होना चाहिए। जैसे यहाँ पे मेंशन है, स्टैंप होना चाहिए, बनाने वाले के पास लाइसेंस होना चाहिए और आप उसको इरेज नहीं कर सकते हो। अगर लेके आए हो तो आप उसके मार्क्स को, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स को इरेज नहीं कर सकते हो। खैर, अब जो देसी कट्टे होते हैं या देसी बंदूक होती है जो इलीगल तरीके से लोग बना के बेचते हैं, वो बेसिकली आपका सेक्शन 8 के हिसाब से होता है। अब सेक्शन 8 का वॉयलेशन आप कर देते हो, मान लीजिए आप बेच रहे हो, ऐसा बेचना मना है, मतलब violation of section 8 subsection 2, ये सबसेक्शन 2 की हम बात कर रहे हैं। तो सबसेक्शन 2 की अगर आप वायलेशन करते हो तो इसके हिसाब से आपको जो सजा दिया जाएगा वो मेंशन है इसके सेक्शन 25 के 1 बी में। मतलब आपको 3 ईयर से लेके 7 ईयर तक इम्प्रिजनमेंट हो सकता है, 3 साल से कम तो नहीं होगा, 7 साल तक का हो सकता है। ध्यान रखिए, ऐसे गन आप बना रहे हो जो पब्लिक यूज में है, गवर्नमेंट ने उसको प्रोहिबिटेड नहीं कर रखा है। अगर आप इलीगल तरीके से ए के फोर्टी सेवन बना रहे हो तब तो वो सेक्शन सेवन का वायलेशन हो जाएगा। समझना इस बात को, दोनों में डिफरेंस है, सेक्शन एट के वायलेशन में और सेक्शन सेवन के वायलेशन में। अगर आप ऐसे आर्म्स बना रहे हो जिसका, जिसको सरकार अलाउ करती है पब्लिक यूज के लिए, तब सेक्शन एट का वायलेशन माना जाएगा। अगर आप ऐसा आर्म्स बनाते हो जो प्रोहिबिटेड है तो वो सेक्शन सेवन का वायलेशन माना जाएगा और उससे किसी की जान जाती है तब तो हो गया आपका कल्याण। यहाँ पे इलीगल तरीके से आप गन बनाते बेचते हो तो आपको सेवन ईयर तक की सजा मिल सकती है। नेक्स्ट है section twenty, arrest of the person conveying arms ETC under the suspicious circumstances. अब कई लोग होते हैं जिनके पास लाइसेंसी गन है और वो ढीठ बन के लेके घूमते हैं, कहीं भी चले जाते हैं और पुलिस वाले भी, पुलिस वालों से भी नहीं डरते हैं। उनको लगता है पुलिस वाला क्या करेगा, हमारे पास तो लाइसेंस है। तो ऐसा नहीं है कि आपके पास लाइसेंस है तो पुलिस वाले भी कुछ नहीं करेंगे। हाँ, जनरली वो नहीं करते हैं, इसलिए नहीं करते हैं, उनको पता है भाई लाइसेंसी गन लेके घूम रहा है, पावर वाला आदमी होगा, आज मैं अरेस्ट करूंगा या कोई धारा लगाऊंगा, कल हमारे ऊपर प्रेशर आ गया, तो that is the different thing. अगर कोई करना ही चाहता है तो वो आपके ऊपर सेक्शन ट्वेंटी लगा सकता है। कौन सी केस में लगा सकता है? जब उसको ये लगे कि मतलब उस, ये वो एज्यूम कर ले कि इसका आप अनलॉफुल तरीके से यूज कर सकते हो, तो वो आपको कह देगा कि भैया बस आपकी लाइसेंसी गन है तो भी मैं इसको सीज करूंगा और आपको अरेस्ट करूंगा। ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि बस गन आपसे ले लेगा, वो आपको अरेस्ट भी कर सकता है। कौन कर सकता है? कोई भी मजिस्ट्रेट हो, पुलिस ऑफिसर हो, कोई कोई पब्लिक सर्वेंट हो जो बेसिकली एयरक्राफ्ट एम्प्लॉयड है, जैसे एयरक्राफ्ट पे जाते हो आप ना बोर्ड करने तो चेक होता है, किसी वेसल में किसी बोट पे आप जाते हो वहाँ पे चेक हो रहा है, तो इन सभी लोगों के पास पावर होता है कि वो आपका हथियार जो है उसको वो सीज कर सकते हैं और सीज के साथ आपको अरेस्ट भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। तो कहीं भी ये देखो सारे प्रोहिबिटेड चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे कि रेलवे में भी नहीं लेके जा सकते हो आप। और आप किसी भी तरीके का हथियार जो डिस्टर्ब एरिया है, जैसे हम कह रहे थे जहाँ पे दंगा उंगा हो रहा है वहाँ पे हथियार आप लेके जाते हो, तो उस केस में आपको थ्री ईयर से लेके सेवन ईयर तक जेल हो सकती है। मतलब कहीं पे दंगा हो रहा है तो आपके पास लाइसेंसी गन है तो भी आप वहाँ पे लेके नहीं जा सकते, वो अलाउ नहीं है। और कई सारे लोग डराने के लिए हवाई फायरिंग भी कर देते हैं, कई सारे लोग हाथ फायरिंग करते हैं, मतलब खुशी में शादी ब्याह में, उस केस में भी आपको जेल जाना पड़ सकता है, कम से कम दो साल की उस केस में भी आपको सजा हो सकती है।
नेक्स्ट जो आपका सेक्शन है that is 29, punishment for the knowingly purchase arms from the unlicensed person. मतलब कोई फर्जी बंदूक बना रहा है और आप उससे खरीद रहे हो। यहाँ पे एक थोड़ा सा लूप फॉल है, हमेशा इस तरीके की चीज़ें रहती हैं। अब सोच के देखो, किसी आदमी को आप कहोगे कि तुमने फर्जी गन खरीदा है, ये तो यही कहेगा ना कि भैया हमको नहीं पता था इसलिए खरीद लिए, क्योंकि सेक्शन 29 तभी लगेगा जब आपने जानबूझ के खरीदा है। तो कोई तो इस बात को एडमिट करेगा नहीं कि मैंने जानबूझ के खरीदा है, मुझे तो यही लग रहा था कि ये आदमी बनाता है, इसके पास लाइसेंस है इसलिए बेच रहा है। हाँ, यहाँ पे ऐसा नहीं कि आप इलीगल तरीके से, कई बार क्या होता है कि लाइसेंस के आड़ में कहीं से भी एक अलग ही टाइप का पिस्टल खरीद के लेके आ गए, उनके पास लाइसेंस तो है किसी पिस्टल का, बट एक अलग टाइप का, मतलब उसमें कुछ चीज़ें ऐड करके एक फर्जी पिस्टल बनवा के कि वो थोड़ा सा एडवांस हो वैसा लेके आ गए। तो ऐसा काम करते हैं लोग कि लाइसेंस किसी और गन का है और फर्जी जगह से उसी लाइसेंस पे कोई दूसरी बंदूक खरीद लिए, उस केस में भी आपको थ्री ईयर के लिए सज़ा हो सकती है, वहाँ पे सेक्शन 29 लग सकता है। बट जनरली लोग यही कहते हैं कि भैया हमको नहीं पता था, गलती से खरीद लिया, फिर पुलिस वालों को पैसे देते हैं, कहते हैं सेक्शन 29 रहने दो यार, हमको नहीं पता था, तो वो नहीं लगाते हैं। नेक्स्ट जो आपका सेक्शन है दैट इज सेक्शन 38, और इसका मिसयूज तो इतना होता है ना जितना टिश्यू पेपर का यूज नहीं होता है। अब कहोगे कैसे? क्योंकि ये जो एक्ट है ना, इस एक्ट में सारे जो आप वायलेशन हैं वो बेसिकली हैं कॉग्निजेबल ऑफेंस, ठीक है। कॉग्निजेबल ऑफेंस मतलब पुलिस बिना वारंट के आपको अरेस्ट कर सकती है। अब मान लीजिए कि पुलिस गई आपके घर अरेस्ट करने या फिर छानबीन करने या सर्च करने, कुछ भी करने गई, और आप पुलिस वालों से भिड़ गए, बहस हो गई, और उस टाइम पे पुलिस वाले आपको अरेस्ट कर लेते हैं और आप कहते हो भैया हम भी कानून जानते हैं, कानून हमने भी पढ़ा है, चलो वारंट लाओ तभी तुम मुझे अरेस्ट कर सकते हो। और पुलिस वाले धक्का मारते हुए आपको गाड़ी में बिठा देते हैं, आपकी एक नहीं सुनते हैं, इवन दो आप लॉ पढ़े हुए हो। आपको लगता है साला लॉ तो पढ़ा था, गड़बड़ी कहाँ पे हो गई? तो गड़बड़ी यहाँ पे हो गई, आपके ऊपर लगेगा आप आर्म्स एक्ट का सेक्शन 38। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यही लगेगा, इसके अलावा भी बहुत सारे एक्ट से पावर मिलती है पुलिस को, बट जनरली देखा गया है कि वो ये लगा देते हैं, कहते हैं भैया इनके घर में हम सर्च करने गए थे और वहां पे मिला हमको एक अवैध असलहा, और पुलिस खुद ही अवैध असलहा रखती है और वह आपके रख के कहती है ये तो हमने इनके घर से उठाया था, इनके घर में मिला था, और जैसे ही अवैध असलहा लगा आपके ऊपर लग गया आर्म्स एक्ट। और आर्म्स एक्ट होता है कॉग्निजेबल ऑफेंस, जिसमें बिना वारंट के आपको किया जाता है अरेस्ट। तो पुलिस आपको अरेस्ट कर रही है तो ज्यादा कायदे कानून पढ़ाने की कोशिश ना करें अगर आपके पास बैकअप नहीं है तो। बैकअप इन द सेंस कि आपके पास अच्छे लॉयर्स नहीं हैं, आपके पास ज़्यादा पैसा नहीं है कि आप लोगों को खरीद सकते हो, शरीफ आदमी हो, गरीब आदमी हो, इंपॉर्टेंट है हमारे देश में ये, या पूरी दुनिया में इंपॉर्टेंट है। शरीफ हो उसके साथ गरीब हो तो ये एक अलग ही जुर्म, जुर्म हो जाता है जो कि डिफाइन नहीं किया गया है, और आपके ऊपर पुलिस कोई सी भी धारा, कोई सी भी सेक्शंस लगा सकती है। तो अगर आपके ऊपर ये सेक्शन लगाया जा रहा है तो ध्यान रखना कि इसमें आपको अरेस्ट किया जा सकता है अगर आप पुलिस से भिड़ते हो। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि इसके कुछ सेक्शन ऐसे हैं जिसका फ्रिक्वेंटली मिसयूज किया जाता है। जैसे सेक्शन मैंने आपको बताया था 25(1) ए बी और सेक्शन 38। एक तो लड़ाई के केस में लगा देते हैं आपके ऊपर और एक सर्च के केस में लगा देते हैं। फोटो खिंचाते हुए पुलिस वालों को देखा होगा, एक फर्जी सी पिस्टल रख देंगे और दो लोग पीछे मुंह बांध के खड़े हो जाएंगे, कहेंगे इनको हमने पिस्टल के साथ पकड़ा है। ठीक है, तो होप सो कि आर्म्स एक्ट का एक बेसिक आइडिया आपके मन में आ गया होगा और ये भी समझ गए होंगे कि किस तरीके से इसका यूज और मिसयूज किया जाता है। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।